नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं shrikant pratyush. आपको पता है कि एनआरसी और कैब को लेकर पूरे देश भर में विरोध प्रदर्शन का दौर जारी है। असम में आग लगी हुई है और वो आग अब उत्तर प्रदेश तक पहुंच चुकी है। उत्तर प्रदेश में अब तक पंद्रह लोग मारे जा चुके हैं, सैकड़ों लोग गिरफ्तार हुए हैं, सात सौ से ज़्यादा गिरफ्तारियां हुई हैं। तो वहां पर चिंगारी भड़की हुई है और पुलिस नियंत्रित नहीं कर पा रही है। और आज बिहार बंद भी था। तो लगातार एनआरसी और कैब के विरोध में विपक्ष पूरे देश भर में बवाल कर रहा है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अब जेडीयू, जो बीजेपी का सबसे करीबी सहयोगी दल है, इंपॉर्टेंट सहयोगी दल है, उसने एनआरसी का तो विरोध कर ही दिया है। अब कैब और एनआरसी पर सहयोगी दलों की बैठक बुलाने की मांग कर दी है। जेडीयू के बड़े नेता हैं केसी त्यागी, उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री को खुद पहल करनी चाहिए, विपक्ष को बुलाने के पहले खुद आपस में बैठक करनी चाहिए सहयोगी दलों के साथ, और ये क्लियर करना चाहिए, स्पष्ट करना चाहिए कि किस तरह से कैब और एनआरसी से लोगों की परेशानी नहीं बढ़ेगी और ये देश हित में है। तो आपको पता है कि एनआरसी और कैब का विरोध पहले से ही जेडीयू कर रही है। हालांकि पार्टी ने लोकसभा राज्यसभा में कैब का समर्थन कर दिया था, लेकिन कई ऐसे नेता हैं जो एनआरसी और कैब दोनों का विरोध कर रहे हैं। प्रशांत किशोर उसमें सबसे आगे हैं। प्रशांत किशोर शुरू से ही विरोध कर रहे थे, आज भी विरोध कर रहे हैं। और अब केसी त्यागी ने पीएम मोदी से पहल करने की मांग की है कि आप जो भ्रम है एनआरसी और कैब को लेकर जनता के बीच, उसे दूर नहीं कर पाए हैं, उसको दूर करिए, क्योंकि जिस तरह से हिंसक प्रदर्शन देश भर में हो रहा है उसका मतलब है कि लोग समझ नहीं पाए हैं। अभी जो खबर आ रही है कि बीजेपी ने ढाई सौ से ज़्यादा जनसभाएं करने की योजना बनाई है एनआरसी और कैब को लेकर, यानी बीजेपी के नेता घर घर जाएंगे, गांव-गांव जाएंगे और एनआरसी और कैब के बारे में लोगों को बताएंगे कि किस तरह से ये देश हित में है, किस तरह से इस कानून के जरिए जो धर्म के आधार पर भेदभाव करने का आरोप लगाया जा रहा है वो निराधार है। तो बीजेपी के नेता भी इस विरोध प्रदर्शन को शांत करने के लिए जन जागरूकता अभियान चलाने की योजना बना रहे हैं। वहीं जेडीयू का दबाव लगातार बीजेपी पर बढ़ता जा रहा है। चिराग पासवान भी दबाव बनाए हुए हैं, वो भी एनआरसी को लेकर सवाल खड़े कर रहे हैं। तो अब सहयोगी दलों का दबाव भी बीजेपी के ऊपर बढ़ने लगा है, लेकिन बीजेपी पीछे हटने के मूड में नहीं है, बल्कि वो जन जागरूकता के अभियान के जरिए वो माहौल को अपने पक्ष में करने में जुटी हुई है। मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जिस तरह से हिंसक वारदातें हो रही हैं देश भर में, उससे ज़बरदस्त ध्रुवीकरण हो रहा है। इस ध्रुवीकरण पर भी हम चर्चा करेंगे अगले पैकेज में। आपको ये खबर अच्छी लगे तो इसको दोस्तों के साथ खूब शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन सिटी पोस्ट के लिए बहुत मायने रखता है।